नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। ये जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है, इसका आज देखिए हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे और ज़्यादा डिटेल से आज डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि कल इतना बड़ा सिनेरियो हुआ, आपने देखा कि कल क्या क्या हुआ। अभी आगे आने वाले टाइम में कुछ पता चलता है, नई चीज़ें आती हैं, वो भी देखना होगा। परंतु अभी हम क्या करेंगे, अभी जो है हम पढ़ाई बीच में नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ऑब्वियसली इतना बड़ा सिनेरियो हुआ है, आप लोगों का भी बहुत कम मन होगा पढ़ने का, क्योंकि थोड़ा सा डिमोटिवेशन हो जाता है, थोड़ा सा आलस इन सब चीज़ों को देख कर आ जाता है। तो खैर ये सब सिस्टम का पार्ट है, अब सिस्टम के साथ तो चलना ही पड़ेगा जब exam की तैयारी करनी है। और अगर बीच में ही पढ़ाई को छोड़ दिया जाएगा तो मुझे लगता है कि आगे आने वाले टाइम में नुकसान खुद का ही होने वाला है, बीच में किसी का नुकसान नहीं होगा। और आप लोग बहुत टाइम से मेहनत कर रहे हैं। आज मेरा मन भी खुद का नहीं था कि मैं वीडियो बनाऊं, क्योंकि जैसे जैसे आपके कमेंट्स आते हैं, आपके कमेंट्स पढ़ के लगता है कि यार सच में बहुत मेहनत कर रहे थे लोग, इतने दिनों से कुछ लोगों के कमेंट्स रेगुलरली वीडियोस में आ रहे हैं, रेगुलरली क्वेश्चंस के आंसर बता रहे हैं, तो उन लोगों की मेहनत का पता ना वहीं से लग जाता है। तो हम कंटिन्यू रखेंगे वीडियो को, वीडियो को बीच में बंद कर दिया तो एक जो सिनेरियो बना होता है, एक जो चेन बनी होती है, वो चेन बीच में टूट जाएगी। उस चेन को नहीं तोड़ने की कोशिश करेंगे और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो होती रहेंगी, हो सकता है इससे बड़ी बड़ी चीज़ें भी कुछ हो जाएं। अगर पढ़ाई को बीच में छोड़ दिया गया तो आगे आने वाले टाइम में इसके रिजल्ट देखने को मिलेंगे। जो लोग रिवाइज़ हम करते रहेंगे, चाहे आज हम डिटेल में डिस्कस नहीं करते हैं, आज हम हल्का सा डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन से जो है अभी हम डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बोलते हैं Kot and Badladhar are located in which district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कोट और बदलाधार जो है वो हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में जो है ये धारें स्थित हैं। अब देखो ये अलग अलग ज़िले हैं, हिमाचल प्रदेश में बारह ज़िले हैं, आप अलग अलग ज़िलों से संबंध रखते हैं। अगर आपके ज़िले में ऐसी कोई धार है तो आप उस धार का नाम कमेंट करके बता सकते हैं, इजीली बहुत अच्छा जानने को हमें मिल जाएगा सभी को। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लीजिए। फोर्टीन में बोलते हैं Tundha wildlife sanctuary is located in which district of Himachal Pradesh. ये जो तुंधा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है। Tundha wildlife sanctuary district Chamba में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर। डिस्ट्रिक्ट चंबा में ही है। Gamiul Siha Behi wildlife sanctuary district Chamba में ही स्थित है। Sechu Dhuna wildlife sanctuary, Kalatop wildlife sanctuary district Chamba में ही स्थित है। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में बोलते हैं Dehar is a tributary of which river of Himachal Pradesh. Dehar जो है, देहर खड्ड है एक हिमाचल प्रदेश में, तो ये खड्ड जो है ये ब्यास नदी की सहायक नदी है। ब्यास जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है, अब ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो option D none of these इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर ऑप्शन में दिया गया हो तो ब्यास आपने ज़रूर ध्यान रखना है। ब्यास नदी की इंपॉर्टेंट सहायक नदियों में चक्की आ जाता है, गज आ जाता है, हारला आ जाता है, हंसा आ जाता है, बिनवा आ जाता है, उहल आ जाता है, पार्वती आ जाता है, तीर्थन आ जाता है, सुकेती और पार्वती, ये सारी नदियाँ जो हैं इसकी सहायक नदियाँ हैं। तो ये नदियाँ आपने ध्यान रखनी है, इसकी सहायक नदियाँ ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Rupa valley is in which district of Himachal Pradesh. तो रूपा घाटी कहाँ पर स्थित है हिमाचल प्रदेश में? ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन सी किन्नौर जो है वो सही आंसर हो जाएगा। किन्नौर में ही रूपा वैली है, किन्नौर में ही सांगला वैली है, किन्नौर में ही रिब्बा वैली है। मैंने कहा ना कि डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, परंतु थोड़ा थोड़ा हम जान लेते हैं फिर भी, क्योंकि मोटा मोटा रिवाइज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बोलते हैं Bhunda festival is celebrated in which district of Himachal Pradesh. तो भुंडा त्यौहार बोलते हैं हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? भुंडा त्यौहार मनाया जाता है हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में। Option D none of these सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि कुल्लू ऑप्शन में नहीं दिया गया है। अब कई बार निरमंड होता है दिया गया होता, डिस्ट्रिक्ट ना देकर स्थान दिया होता है। निरमंड में जो है ये भुंडा फेस्टिवल होता है। इसको कुंभ भी कहते हैं हिमालय का। कुंभ क्यों इसको कहा जाता है? कुंभ इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बारह वर्षों के बाद जो है वो आता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल, काफ़ी इंपॉर्टेंट फेयर जो है ये हो जाता है। और क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन में क्या बोलते हैं? एटीन में बोलते हैं Gochi festival is celebrated in which district of Himachal Pradesh. Gochi त्यौहार जो है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? देखो गोची त्यौहार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? लाहौल स्पीति जिले में मनाया जाता है। अब लाहौल स्पीति भी ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो option D none of these सही आंसर हो जाएगा। जब कंफ्यूज करना होता है ना किसी को तो सबसे बेस्ट मेथड है कि ऑप्शन में नन ऑफ these they दें और सही ऑप्शन ना दें। बस फिर इन तीन ऑप्शंस में ही उलझे रहेंगे जिन्होंने एक ही बार पढ़ा होगा कि पढ़ा तो था, पढ़ा तो था, याद नहीं आ रहा, याद नहीं आ रहा। याद कैसे आएगा जब ऑप्शन में है ही नहीं दिया गया। और याद रखने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कंटिन्यूटी। किसी का भी माइंड इतना शार्प नहीं होता कि वो एक बार में ही हज़ार की हज़ार चीज़ों को याद रख ले, दो हज़ार सैकड़ों लाखों चीज़ों को याद रख ले। बस अगर चीज़ें रिवाइज होती रहती हैं ना तो कुछ चीज़ें हमारे माइंड में एक बार देखने से सेट हो जाती है, कुछ चीज़ें दो बार देखने से, कुछ चीज़ें तीन बार देखने से, चार पाँच पाँच छः सात, इस तरह से चीज़ें याद रहने लग जाती हैं खुद ही। लाहौल स्पीति में गोची फेस्टिवल, हालदा फेस्टिवल होता है, ये सारे फेस्टिवल लाहौल स्पीति में होते हैं। अगला क्वेश्चन है, रानी खैरगढ़ी बोलते हैं belong to which district of Himachal Pradesh. तो रानी खैरगढ़ी हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? रानी खैरगढ़ी जो है वो हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले से संबंधित है। ऑप्शन डी सही आंसर है। मंडी जिले से संबंधित है, इन्होंने काफ़ी योगदान उस टाइम दिया था जब जब मंडी में विद्रोह हुआ था। अगले बोलते हैं गढ़ कुफर लेक कहाँ पर स्थित है? गढ़ कुफर झील जो है वो डिस्ट्रिक्ट शिमला में स्थित है। डिस्ट्रिक्ट शिमला की ये एक इम्पॉर्टेंट लेक है। डिस्ट्रिक्ट शिमला में और कौन कौन सी नदियाँ जो है, लेक सॉरी आती हैं, कौन कौन सी झीलें जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट शिमला में आती हैं। डिस्ट्रिक्ट शिमला की अगर हम बात करें तो डिस्ट्रिक्ट शिमला में जो इंपॉर्टेंट लेक्स आती हैं उनमें चंद्रनाहन लेक सबसे पहले आपके माइंड में आया होगा, तो इस लेक को आप ध्यान रखिए। 21 में बोलते हैं बोलते हैं first governor general to visit Shimla was. तो शिमला को विजिट करने वाले पहले गवर्नर जनरल पूछे गए हैं। पहले गवर्नर जनरल जिन्होंने शिमला को विजिट किया था वो थे Lord Amherst. Lord Amherst option D जो है वो सही आंसर है, ये ध्यान रखिए आप। और लॉर्ड कर्जन ने, लॉर्ड कर्जन के द्वारा कब चंबा विजिट किया गया था, आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, क्योंकि कमेंट करने हमने ये डिस्कस किया हुआ है जब हमने बलोखरा सीरीज़ पढ़ी थी तो उस टाइम में डिस्कस हुआ था हमारी वीडियोस में। 22 में बोलते हैं first private university of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश की पहली प्राइवेट यूनिवर्सिटी पूछी है इन्होंने, ये जेपी यूनिवर्सिटी है, शिमला वाकना घाट में स्थित है। ये जेपी यूनिवर्सिटी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी है हिमाचल प्रदेश की। अच्छा, इटर्नल यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है? ये चितकारा यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है? अरनी यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है? तो अरनी यूनिवर्सिटी जो है वो काठगढ़ में स्थित है। अरनी यूनिवर्सिटी के अलावा अगला अगर हम बात करें चितकरा यूनिवर्सिटी की, तो चितकरा यूनिवर्सिटी डिस्ट्रिक्ट सोलन में आती है। और चितकरा यूनिवर्सिटी के बाद अगर हम एटर्नल यूनिवर्सिटी की बात करें तो ये बड़ू बड़ू साहिब में जो है वो आती है। और जेपी यूनिवर्सिटी, जेपी यूनिवर्सिटी का तो आपको पता ही है कि वाकना घाट में जो है ये स्थित है। डलहौजी की स्थापना कब हुई थी? तो इस क्वेश्चन को फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग स्क्रैप कर दिया गया है, तो ज़्यादा डिस्कस हम नहीं करेंगे। 23 के बाद 24 देखिए बोलते हैं Sirmauri Tal fort is located in which district of in at which place in Himachal Pradesh. तो सिरमौरी ताल फोर्ट बोलते हैं हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? ये हिमाचल प्रदेश के पोंटा साहिब में जो है वो स्थित है। ऑप्शन डी सही आंसर हो गया, Paonta Sahib. Land of grapes किसको कहते हैं? तो मैंने अभी बताया था आपको जब हमने वैली डिस्कस की थी किन्नौर की, कि रिब्बा में जो है ये स्थित है। रिब्बा को valley of grapes, land of grapes, valley of grapes जो है वो कहा जाता है। आगे बोलते हैं अर्धनारीश्वर मंदिर हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? अर्धनारीश्वर मंदिर हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश के मंडी में जो है ये अर्धनारीश्वर मंदिर जो है वो स्थित है। 27 में बोलते हैं Theog dominion was founded by. अगर हम फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग बात करें तो इस क्वेश्चन को भी स्क्रैप कर दिया गया है। ठियोग की स्थापना किसने की थी? चलो ये भी आपके लिए काम बच जाता है, आज आप कमेंट करके बता दीजिए। आगे बोलते हैं Bhuri Singh museum was founded in which year. तो भूरी सिंह राजा थे कहाँ के? चंबा के। तो भूरी सिंह म्यूजियम कहाँ पर हुआ? चंबा में ही स्थित हुआ। इन्हीं के कार्यकाल के दौरान ये बनवाया गया था। 1908 में इन्होंने ये भूरी सिंह म्यूजियम बनवा दिया था। भूरी सिंह म्यूजियम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इसके बारे exam, इसके बारे में exam में पूछा जाता है, तो ध्यान रखना। आगे बोलते हैं territorial council was abolished in which year in Himachal Pradesh. तो टेरिटोरियल काउंसिल यानी कि क्षेत्रीय परिषद को हिमाचल प्रदेश में किस वर्ष जो था वो समाप्त कर दिया गया था? तो हिमाचल प्रदेश में इसको समाप्त कर दिया गया 1963 में। ऑप्शन डी सही आंसर है। थर्टी क्वेश्चन में बोलते हैं which is the executing agency of Uhl three hydro electric project. Uhl तीन परियोजना है, इसको एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी जो है वो कौन सी है? इसको एग्जीक्यूट जो एजेंसी करती है उसका नाम है Himachal Pradesh state electricity board limited. तो उसका नाम ध्यान रखना है, HPSEB जो है इसका पूरा नाम है, Himachal Pradesh state electricity board.
आगे देखिए कुछ हिस्ट्री के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पर हिस्ट्री के क्वेश्चन में बोलते हैं the Indus valley people worship, तो बोलते हैं सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे। सिंधु घाटी के लोग जो है वो पूजा करते थे मदर गॉडेस की, मातृ देवी की ये पूजा करते थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन जो थी ना, ये 1921 के आसपास जो था वो इसकी खोज की गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। आगे बोलते हैं Rigveda consist of how many hymns, तो बोलते हैं ऋग्वेद में कितने सूक्त आते हैं। ऋग्वेद में अगर हम सूक्तों की बात करें तो इसमें कितने सूक्त आते हैं, 1028, 1028 सूक्त जो हैं इसमें आते हैं। ऋग्वेद के कौन से मंडल से गायत्री मंत्र जो है वो लिया गया है? ऋग्वेद के तीसरे मंडल से गायत्री मंत्र जो है वो लिया गया है। 64 में बोलते हैं Gautam Buddha was brought up by, तो गौतम बुद्धा का पालन पोषण किसके द्वारा किया गया था? गौतम बुद्ध जो थे ना, इनका पालन पोषण किया गया था महाप्रजापति के द्वारा। महाप्रजापति ने इनका पालन पोषण किया। आगे बोलते हैं who among the following accepted Jainism, तो इनमें से किसने जैन धर्म को स्वीकारा था? अशोक के बारे में पूछा जाए तो अशोक ने बुद्ध धर्म को जो था वो अपनाया था। अगर आपसे जैनिज्म के बारे में पूछा जाए तो चंद्रगुप्त मौर्य जो अशोक से पहले से पहले राजा थे वो जो था इन्होंने अपनाया था किसको, जैन धर्म को। आगे बोलते हैं who was not a Shaka ruler, तो इनमें से कौन से शक शासक नहीं थे? अगर हम शक शासक की बात करें इनमें से कौन से नहीं, तो मीनांडर एक शक शासक नहीं थे, he is not a, he was not a Shaka ruler, ये ध्यान रखना है आपने। और 67 में बोलते हैं which was not a kingdom in ancient India, तो एंशियंट इंडिया में इनमें से कौन सा किंगडम नहीं था? इनमें से हम्पी किंगडम नहीं था, हम्पी विजयनगर का, विजयनगर एम्पायर जो था उसकी राजधानी थी, ये ध्यान रखना है। बाकी कौशाला, वत्स, अवंती ये महाजनपदों में भी आपने पढ़े हैं। 68 में बोलते हैं in which region of India was the Firdausi order of Sufism popular, Bharat के किस क्षेत्र में सूफीवाद का फिरदौसी सिलसिला जो था वो लोकप्रिय था? तो भारत के बिहार रीजन में, बिहार रीजन था, यहाँ पर फिरदौसी सूफीवाद का फिरदौसी सिलसिला जो था वो प्रचलित था। आगे बोलते हैं सातवाहना बिलोंग टू, तो सातवाहना किस, सातवाहन जो थे वो किस रीजन से बिलोंग करते थे? सातवाहन जो था वो आंध्रा रीजन से बिलोंग करते थे। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है, आंध्रा रीजन से ये बिलोंग करते थे। आगे बोलते हैं battle of Panipat mainly because of Babur won, Babur won the battle of Panipat because of, तो बोलते हैं बाबर ने पानीपत का जो लड़ाई जीती थी, पहली पानीपत की लड़ाई की बात हो रही है क्योंकि इसके कार्यकाल के दौरान पहली ही लड़ाई हुई थी, वो किसके कारण इसने जीती थी? तो इसके पीछे बहुत अच्छा रीज़न था कि उसके मिलिट्री स्किल्स जो थी, ये होती है ना स्किल्स, अगर आपकी स्किल्स अच्छी है तब आप जीत जाते हैं, तो इसकी जो मिलिट्री की स्किल्स थी वो काफ़ी अच्छी थी। दूसरी ये एक पद्धति यूज़ करता था जिसको जिसको तुलुगमा पद्धति कहते थे। तुलुगमा पद्धति और इसके मिलिट्री स्किल्स दोनों अच्छे थे तभी ये जीत गया। तो इसी में इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ कि practice practice practice, daily practice कीजिए, क्योंकि एक दिन का भी गैप बीच में पड़ जाता है ना तो धीरे धीरे एक दिन का पड़ेगा, फिर थोड़े दिनों के बाद दो दिन, तीन दिन, चार दिन, और आदत पड़ जाएगी फिर ऐसे ही गैप की, फिर फ़र्क भी नहीं पड़ेगा कि एक दिन नहीं पड़ा कोई बात नहीं, दो दिन नहीं पड़ा कोई बात नहीं।
आगे बोलते हैं 71 में which Sikh Guru laid the foundation of city of Amritsar. तो अमृतसर की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अमृतसर की स्थापना। देखो इसके अकॉर्डिंग, आंसर की के अकॉर्डिंग गुरु रामदास ने जो था वो अमृतसर शहर की स्थापना की थी, ये ध्यान रखना आप। रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना की। आगे बोलते हैं 72 में हु सक्सीडेड मीर जाफर। तो मीर जाफर के बाद उसका शासक कौन बना था या फिर उसका उत्तराधिकारी कौन था? तो उसका उत्तराधिकारी था मीर कासिम। मीर कासिम, ये ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो गया। 73 में बोलते हैं Gandhara school of art developed during the time of. तो गंधार कला शैली बोलते हैं किसके कार्यकाल के दौरान विकसित हुई थी? गंधार कला शैली जो था वो कुषाण के कार्यकाल के दौरान विकसित हुई थी। जब भी कुषाण के बारे में हमने डिस्कस किया है ना तो हमने गंधार ज़रूर पढ़ा है, मैंने बताया है इस शैली के बारे में आपको। 74 में बोलते हैं Fatehpur Sikri was founded by. Fatehpur Sikri की स्थापना की थी किसने? अकबर ने। और फतेहपुर सिकरी में स्थित है पंचमहल। पंचमहल कहाँ पर स्थित है? फतेहपुर सिकरी में स्थित है, ये ध्यान रखना। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गए। 75 में बोलते हैं who was the author of Humayun Nama. Humayun Nama जो ग्रंथ था उसके लेखक कौन थे? हुमायूं नामा के लेखक थे गुलबदन बेगम। गुलबदन बेगम ने ये हुमायूं नामा लिखा था, ठीक है, ये ध्यान रखना। 75 का ऑप्शन है। 76 का बोलते हैं चंगेज़ खान वॉज। तो चंगेज़ खान क्या था? चंगेज़ खान की अगर हम बात करें तो ये एक मंगोल था। 76 का ऑप्शन बी सही आंसर हो गया। आगे बोलते हैं Al Hilal newspaper was started by. तो ये अल हिलाल एक समाचार पत्र चलाया गया था, ये किसने चलाया था? ये अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा चलाया गया था। ऑप्शन ए अबुल कलाम आज़ाद जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। 78 में बोलते हैं the slogan Inquilab Zinda was was Zindabad was first raised by. तो इंकलाब जिंदाबाद जो है वो किसने जो था वो स्लोगन रेज किया था? तो ये रेज पूछा गया है जब आपने कि किसने, किसके द्वारा ये दिया गया था सर्वप्रथम, तो ये दिया गया था भगत सिंह के द्वारा। ऑप्शन डी सही आंसर है, भगत सिंह। आगे बोलते हैं upliftment of the backward classes was the main programme of the. तो जो पिछड़े वर्ग थे उनका उत्थान किसका मुख्य कार्यक्रम था? पिछड़े वर्ग का उत्थान करना मुख्य जो एम था, मुख्य जो कार्यक्रम था वो था सत्यशोधक समाज का। अच्छा, सत्यशोधक समाज का संस्थापक कौन था? संस्थापक कौन था इसका आप ही कमेंट करके बता दीजिए। आज ये भी आप बता दीजिए, अच्छी बात है, रिवीजन हो जाएगा। आगे बोलते हैं Vallabh Bhai Patel was born at. तो बहुत कम ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कब कहाँ पर इनका जन्म हुआ। वल्लभ भाई पटेल का जन्म जो था वो कहाँ पर हुआ था? नादियाद में हुआ था। ऑप्शन डी नादियाद जो है वो बिल्कुल सही आंसर है, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। 81 में बोलते हैं the Rowlatt Act led to. तो रॉलेट एक्ट बोलते हैं इसका क्या परिणाम रहा था?
रॉलेट एक्ट का परिणाम रहा था अमृतसर में जो मास्कर हुआ था, नरसंहार हुआ था। अमृतसर में नरसंहार, ऑप्शन बी सही आंसर है। ये इसका एक बड़ा जो है इम्पैक्ट रहा था, बड़ा ही बुरा प्रभाव रहा था। 82 में बोलते हैं 82 में बोलते हैं which of the following describe India as the secular state. तो हमारे पास राइट्स भी हैं, directive principle of state policy भी हैं, प्रियम्बल है, शेड्यूल है, इनमें से कौन सा जो है वो डिस्क्राइब करता है इंडिया को एक सेकुलर स्टेट के बारे में। तो secular state preamble of preamble to the constitution, जो संविधान की प्रस्तावना है वो जो है वो बात करती है सेकुलर स्टेट की। मुझे लगता है अभी तक हमने डायरेक्टली इनडायरेक्टली 50 के आसपास तो क्वेश्चन डिस्कस कर ही लिए होंगे, जो मैंने थोड़ा थोड़ा बताया भी क्वेश्चन के बारे में आपको। तो 50 क्वेश्चन अगर आपने रिवाइज कर लिए ना तो बहुत अच्छी बात है। TELEGRAM पर अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं ना तो TELEGRAM पर जुड़ने के लिए अपना TELEGRAM ओपन करना, वहाँ से सर्च करना इस तरह से at the rate all exam thirty one, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर जुड़ जाइए, आने वाले एग्जाम्स में डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी मिलती रही है। तो इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently. और अपने लेवल पर मेहनत करते रहिए, बस पीछे मत हटिए। आप बहुत नज़दीक हैं अपने गोल के और बहुत जल्दी उसको अचीव कर लेंगे। आपकी मेहनत डेफिनेटली रंग लाएगी। So that's all, thank you.